प्यारे अभ्यर्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP study fever में। तो दोस्तों बीएसटीसी 2022 के अभ्यर्थियों द्वारा बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आपको मालूम है कि 8 अक्टूबर को आपका बीएसटीसी 2022 का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों काफ़ी लंबे टाइम बाद ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे मैंने काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स की और दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की जो कट ऑफ है, ठीक है ना, उनके मार्क्स बीएसटीसी 2022 में कितने बन रहे हैं, तो उन सभी के एनालिसिस के द्वारा दोस्तों बीएसटीसी 2022 में आपकी कट ऑफ कितनी रहने वाली है, कितने नंबर्स पर आपको दोस्तों फर्स्ट लिस्ट के अंदर, सेकंड लिस्ट के अंदर, थर्ड लिस्ट के अंदर आपको कॉलेज मिल सकती है, ठीक है ना दोस्तों। आपको बता दूं दोस्तों बीएसटीसी की कभी भी दोस्तों ऑफिशियल साइट पर जो ऑफिशियल कट ऑफ है वो निर्धारित नहीं होती है, ठीक है ना। बीएसटीसी की हर बार दोस्तों सीधे ही आपका रिजल्ट घोषित होता है, इसकी कट ऑफ कभी भी नहीं निकलती है दोस्तों। ये जो कट ऑफ होगी दोस्तों एक अनुमानित कट ऑफ होगी, ठीक है ना, जो आपकी प्रीवियस ईयर की बीएसटीसी परीक्षा है। इसके अलावा दोस्तों आपका जो एग्जाम का लेवल था, इस बार लेवल की बात करें दोस्तों मीडियम लेवल का आपका जो एग्जाम का, ठीक है ना, आपकी परीक्षा थी, ना तो ज़्यादा सरल था और ना ही ज़्यादा हार्ड था, मीडियम लेवल का आपका पेपर था। तो पेपर के लेवल को देखते हुए, पिछले ईयर्स के बीएसटीसी के एग्जाम्स की कट ऑफ को देखते हुए और इसके अलावा इस बार जो आपके पेपर में मार्क्स आए थे, तो सभी की जो दोस्तों एनालिसिस के द्वारा ये कट ऑफ निर्धारित की गई है। इस कट ऑफ के आधार पर आप अपना जो है एडमिशन श्योर कर सकते हैं कि इतने नंबर पर आपको जो है गृह जिले के अंदर या फिर दूर दराज वाले जिलों में कॉलेज मिल सकती है। तो दोस्तों स्वागत करता हूं मैं रंजीत प्रजापत हमारे YouTube channel RP study fever में। बिना किसी देर के आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों इस बार की बीएसटीसी परीक्षा का थोड़ा एनालिसिस हो जाए, उसके बाद इसके एग्जैक्ट कट ऑफ के बारे में, इसके रिजल्ट के बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों बीएसटीसी 2022 की कुछ सामान्य सी जानकारी जो सभी अभ्यर्थियों को होनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले बीएसटीसी 2022 के फॉर्म की बात करें दोस्तों फाइव पॉइंट निन्यानवे लाख, ठीक है ना, फाइव पॉइंट निन्यानवे लाख या मान सकते हैं कि छः लाख अभ्यर्थियों ने इस बार फॉर्म अप्लाई किए थे। लेकिन दोस्तों जो परीक्षा है वो केवल 5.33 लाख अभ्यर्थियों ने ही परीक्षा दी है, यानी कि दोस्तों लगभग देखें सिक्सटी सेवन हज़ार, ठीक है ना, सासठ हज़ार अभ्यर्थियों ने दोस्तों इस बार एग्जाम नहीं दिया है। इसका कुछ भी कारण हो सकता है। देखिए दोस्तों या तो उनका सेंटर जो है दूर इलाके में आया है, दूर जिले में आया है, जिसके कारण वो वहाँ पर नहीं पहुँच पाए होंगे, ठीक है ना। या फिर दोस्तों इस बार एक बहुत बड़ी समस्या देखी थी कि एग्जाम जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें सेंटर का जो लोकेशन है, जो नाम है वो अलग दे रखा है, जिसकी वजह से काफ़ी सारे अभ्यर्थियों को सेंटर ढूंढने में बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ा, जिसके कारण उनका एग्जाम मिस हो गया। तो काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के साथ ऐसी समस्या भी देखने मिलती है। तो कई सारे समस्याओं की वजह से दोस्तों फाइव पॉइंट नाइन नाइन लाख में से दोस्तों केवल पाँच पॉइंट तैंतीस लाख अभ्यर्थियों ने ही फॉर्म अप्लाई किया, ठीक है ना। तो दोस्तों काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने इस बार एग्जाम मिस कर दिया है। और दोस्तों बात करें इस बार की बीएसटीसी की जो कॉलेजेस हैं, ठीक है ना, सीटों के बारे में अगर आपसे पूछे तो दोस्तों पच्चीस हज़ार सीटों के लिए इस बार आवेदन किए गए हैं। और दोस्तों कुल कॉलेज राजस्थान में अगर आपसे पूछे बीएसटीसी की तो तीन सौ बहत्तर कॉलेज है, ठीक है ना, तीन सौ बहत्तर कॉलेज है, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपके को कॉलेज है जिसमें पुरुषों या कहे बच्चों और बालिकाओं दोनों का एडमिशन होता है। इसके अलावा दोस्तों वुमेन कॉलेज भी है जिसमें केवल बालिकाओं को एडमिशन दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों संस्कृत विभाग के और बाकी लैंग्वेज के भी कुछ लिमिटेड कॉलेज हैं जिसमें आपको तीन सौ बहत्तर कॉलेजों में से ही आपको एडमिशन दिया जाएगा। तो इसकी बात कर ली दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों रिजल्ट के बारे में। सबसे पहले रिजल्ट के बारे में बात कर ले, उसके बाद दोस्तों आपकी इस साल की बीएसटीसी परीक्षा की कट ऑफ के ऊपर हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। रिजल्ट की बात हो रही है, काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने कहा कि सर एग्जाम तो हो गया तो रिजल्ट कब तक आने वाला है। देखिए दोस्तों आपको मालूम है इस बार की बीएसटीसी जो आपकी प्रोसेस है, बीएसटीसी परीक्षा की जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबी चली थी, ठीक है ना। आपके फॉर्म भी लेट शुरू हुए और एग्जाम भी लेट हुआ, तो दोस्तों एक महीने के अंदर आपका रिजल्ट आने की पूरी संभावना है नवंबर के फर्स्ट वीक में, ठीक है ना। नवंबर के फर्स्ट वीक में हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा बीएसटीसी परीक्षा 2022 का। जैसे दोस्तों रिजल्ट आएगा मैं तुरंत आपको सूचित कर दूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जैसे ही रिजल्ट आए उसकी सूचना सबसे पहले आपको मिल जाए, ठीक है ना। तो ये तो हो गई बात तो दोस्तों रिजल्ट की। अब दोस्तों सबसे पहले हम कट ऑफ की बात करते हैं। मैंने आपको पहले ही बोल दिया तो दोस्तों ये एक अनुमानित कट ऑफ होने वाली है जो कि काफ़ी सारे एक्सपीरियंस के आपके मार्क्स के ऊपर, पेपर के लेवल के ऊपर जो है इन सब के एनालिसिस के साथ बनाई गई हैं। तो अगर आपके मार्क्स कम आ रहे हैं इनसे तो आपको परेशानी का सामना नहीं करना है, आपको चिंतित नहीं होना है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ऐसी मैं चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो के अंत में जिसकी वजह से अगर आपके नंबर कम भी आ रहे हैं तो भी किस प्रकार से आपको कॉलेज अलॉट कर दिया जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले दोस्तों कट ऑफ के बारे में हम डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। तो पिछले सालों की कट ऑफ के ऊपर और इस बार के पेपर के लेवल को देखकर दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जनरल की, ठीक है ना। तो जितने भी मेरे भाई बहन जिन्होंने जनरल से अप्लाई किया है, जो जनरल कैटेगरी के अंदर दोस्तों आते हैं, तो मेल की सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों। सबसे पहले मेल की बात करते हैं और हम दोस्तों मेल की ही बात करने वाले हैं। अगर आप फीमेल से हैं तो दोस्तों मेल के मार्क्स से पाँच या सात नंबर आप माइनस कर लीजिएगा, क्योंकि इतनी ही कट ऑफ जाने वाली है। जनरल की दोस्तों आमतौर पर सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाती है। इस बार जनरल की कट ऑफ दोस्तों तीन सौ अस्सी से, ठीक है ना, तीन सौ अस्सी से दोस्तों चार सौ दस के बीच रहने वाली है। अगर जनरल कैटेगरी के अंतर्गत मेल जो है आप हैं और इन मार्क्स के अंदर जो है आपके मार्क्स आ रहे हैं दोस्तों, तो आप अपना श्योर सिलेक्शन कर सकते हैं पहली लिस्ट के अंतर्गत, ठीक है ना। फर्स्ट लिस्ट में आप अपना श्योर सिलेक्शन कर सकते हैं। अगर आप फीमेल है तो दोस्तों इनसे पाँच सात नंबर आप कम कर सकते हैं, इसी के अंतर्गत आपकी कट ऑफ निर्धारित की जाएगी। अब दोस्तों ओबीसी की बात करें तो देखिए दोस्तों ओबीसी मेल की बात करें, ठीक है ना, सबसे पहले मेल की बात करें तो देखिए दोस्तों मेल में देखिए दोस्तों तीन सौ साठ से आपके चार सौ के बीच, ठीक है ना, तीन सौ साठ से चार सौ के बीच आपकी कट ऑफ जाने वाली है इस बार की बीएसटीसी परीक्षा की। और दोस्तों फीमेल अगर आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो पाँच सात नंबर आप इनमें से माइनस कर लीजिए, यानी कि तीन सौ पचपन से।
355 से तीन सौ पंचानवे के बाद जो है आपकी फीमेल ओबीसी, ठीक है ना, फीमेल ओबीसी में कट ऑफ जाने वाली है। ये एक अनुमानित कट ऑफ है। इस बार की बीएसटीसी परीक्षा में दोस्तों यही आपको देखने को मिलेगा। तो जनरल की बात की, ओबीसी की बात करी, अब दोस्तों शेड्यूल जो कास्ट है आपकी एससी, जिसे हम दोस्तों मेल की बात करें, ठीक है ना, एससी के अंतर्गत मेल की बात करें तो दोस्तों एससी एसटी की कट ऑफ हमेशा कम ही जाती है। इस बार दोस्तों 350 से 370 के बीच आपकी एससी फीमेल एससी मेल की कट ऑफ रहने वाली है, ठीक है ना, एससी मेल की कट ऑफ रहने वाली है। और फीमेल अगर आप है तो पाँच सात जो है आप मार्क्स आप माइनस कर लीजिए, जैसे 345 से तीन सौ पैंसठ के बीच आपकी एग्जैक्ट जो है कट ऑफ फर्स्ट लिस्ट के अंदर, फर्स्ट काउंसलिंग के अंदर रहने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों एसटी कैटेगरी की, ठीक है ना, एसटी कैटेगरी में दोस्तों मेल की बात करें 340 से 370 के बीच आपकी कट ऑफ रहने वाली है। और फीमेल अगर आप है तो दोस्तों 335 से तीन सौ पैंसठ के बीच अगर आप मान सकते हैं, इसी के बीच एसटी कैटेगरी में आपकी जो है कट ऑफ रहने वाली है। तो काफ़ी सारे एनालिसिस के बाद दोस्तों इस कट ऑफ को निर्धारित किया गया है। आपके मार्क्स बीएसटीसी परीक्षा में कितने बन रहे हैं और क्या आपका नंबर जो है बीएसटीसी के अंतर्गत आ सकता है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा। इस कट ऑफ के अंतर्गत, ठीक है ना, क्या इस कट ऑफ के अंतर्गत आपका नंबर आ रहा है, कमेंट में जरूर बताएगा। दूसरी कैटेगरीज की बात करें दोस्तों, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो दोस्तों 360 से 400 के बीच दोस्तों आपकी कट ऑफ रहने वाली है। ईडब्ल्यूएस की ज़्यादातर दोस्तों ओबीसी के आसपास ही कट ऑफ रहती है, ठीक है ना। तो ये हो गई दोस्तों आपकी ईडब्ल्यूएस की। और दोस्तों अगली जो है लास्ट एमबीसी की, ठीक है ना, काफ़ी कम अभ्यर्थी जो है एमबीसी से आते हैं, लेकिन एमबीसी से अगर आपकी जो है रिलेटेड है तो मेल की बात करें तीन सौ साठ से तीन सौ साठ से दोस्तों 400 के बीच, माफ़ कीजिएगा ये तो दोस्तों आपकी क्या एमबीसी की बात हो रही है। एमबीसी की बात करें दोस्तों बहुत ही कम, सबसे कम जो कट ऑफ जाती है दोस्तों एमबीसी की जाती है 330 या 340 के बीच जो है आपकी कट ऑफ रहने वाली है अगर आप एमबीसी कैटेगरी से रिलेटेड है। तो ये तो बात होगी दोस्तों आपकी कट ऑफ के ऊपर जो है बीएसटीसी 2022 की, इनके बीच आपकी कट ऑफ रहने वाली है। अब बात करते हैं दोस्तों अगर आपके नंबर कम है, ठीक है ना, ये तो दोस्तों एक अनुमानित कट ऑफ है, इस पर आपको ज़्यादा विश्वास नहीं करना है। बीएसटीसी की कभी भी दोस्तों ऑफिशियल साइट पर ऑफिशियल जो कट ऑफ है नहीं आती है। काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स ने, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने आपको अलग अलग कट ऑफ बनाई बताई होगी, लेकिन दोस्तों आपको अपने मार्क्स पर श्योर रहना है, आपको काउंसलिंग में जरूर हिस्सा लेना है जितने भी आपके मार्क्स है, क्योंकि दोस्तों बीएसटीसी की हर बार दोस्तों काउंसलिंग की फर्स्ट लिस्ट आती है, सेकेंड लिस्ट आती है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों थर्ड लिस्ट आती है, कभी कभार चौथी लिस्ट भी आ जाती है, जिसमें अलग अलग लिस्ट पर दोस्तों कॉलेजेस मिलती है। जो दोस्तों टॉपर्स होते हैं जिनके साढ़े चार सौ से ऊपर प्लस मार्क्स होते हैं, उनको दोस्तों गृह जिले में जो है गवर्नमेंट कॉलेज भी मिल जाती है, और इनसे नीचे जो मार्क्स आते हैं दोस्तों उनको सेकेंड लिस्ट में, थर्ड लिस्ट में या फिर चौथी लिस्ट में भी कभी कभार नंबर आ जाता है। तो दोस्तों तीन सौ तीन सौ तीस के आसपास इतने अगर आपके नंबर बन रहे हैं तो भी आपको काउंसलिंग में हिस्सा लेना चाहिए, क्योंकि दोस्तों बहुत ज़्यादा चांसेज है कि कभी कभार तीसरी लिस्ट या चौथी लिस्ट में आपको नंबर दे दिया जाएगा। अब दोस्तों काफ़ी सारे अभ्यर्थी कह रहे हैं दोस्तों कि उनके नंबर कम है और उनको अपने गृह जिले से दूर कॉलेज मिला है। तो दोस्तों बीएसटीसी के बाद, ठीक है ना, बीएसटीसी की जब काउंसलिंग होती है तो उस समय दोस्तों अपवर्ड मूवमेंट का अपवर्ड मूवमेंट का एक दोस्तों ऑप्शन जो है शुरू होता है, जहां पर आप अपना कॉलेज चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। आप अपना कॉलेज चेंज कर सकते हैं। अगर आपकी जो है गृह जिले से दूर कॉलेज आई है तो दोस्तों पास में कॉलेज लेने के लिए अपवर्ड मूवमेंट का एक ऑप्शन आता है, जहां पर आप अपने नज़दीकी कॉलेज को वापस से हासिल कर सकते हैं। तो ये तो हो रही है दोस्तों अपवर्ड मूवमेंट की बात, जहां पर आप अपने गृह जिले के में ही कॉलेज हासिल कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताऊं, काउंसलिंग में आपको जरूर हिस्सा लेना चाहिए। तीन हज़ार रुपये आपको काउंसलिंग फीस देनी पड़ेगी। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं काउंसलिंग के ऊपर डिटेल से वीडियो बनाना, क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट चाहिए, किस प्रकार से आपको काउंसलिंग में हिस्सा लेना है दोस्तों, इस पर आपको डिटेल से इस चैनल पर वीडियो मिल जाएगी। तो अगर आप चाहते हैं काउंसलिंग पर वीडियो बनाना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। बहुत ही जल्द दोस्तों मैं काउंसलिंग के ऊपर डिटेल से, दस्तावेज के ऊपर डिटेल से वीडियो बनाने वाला हूं। और दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कितने नंबर्स पर आपको कॉलेज मिल सकती है, सटीक कट ऑफ बिल्कुल निर्धारित रिजल्ट के बारे में दोस्तों आपको बताया गया है। और दोस्तों इस बार की बीएसटीसी के पेपर में आपको बोनस अंक का भी काफ़ी ज़्यादा मामला रहा था, ठीक है ना। तो अगर कुछ प्रश्न डिलीट होते हैं तो उसका भी आपको फायदा है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा नीचे जो है कट ऑफ रह सकती है बोनस अंक के द्वारा, ठीक है ना। बोनस अंक के द्वारा तो काफ़ी प्रश्न जो है अगर आपके जो है एग्जाम में गलत होते हैं तो दोस्तों उनके जरिए भी आप अपना सिलेक्शन कर सकते हैं उनमें भी दोस्तों, क्योंकि एक प्रश्न दोस्तों आपका तीन नंबर का रहता है, एक प्रश्न जो है तीन नंबर का रहता है, तो उसका भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है। तो इस वीडियो में आपने डिटेल से जाना दोस्तों बीएसटीसी दो हज़ार बाईस की बाईस की एग्जैक्ट कट ऑफ के बारे में, इसके अलावा रिजल्ट के बारे में। जब भी दोस्तों रिजल्ट आएगा मैं तुरंत आपको सूचित कर दूंगा। इससे आगे की जो भी प्रोसेस रहेगी काउंसलिंग वगैरह, कॉलेज अलॉटमेंट के बारे में सारी की सारी वीडियोज इस चैनल पर आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। किसी टॉपिक पर दोस्तों अगर आपको वीडियो चाहिए तो चैनल में दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएगा, मैं तुरंत आपके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको पसंद आएगी दोस्तों। ऐसी ही वीडियोस चैनल पर आगे भी पाने के लिए सब्सक्राइब करके चैनल को बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो मिलते किसी और नई क्लास में नई वीडियो में, तब तक लेते अलविदा, धन्यवाद।